नाटक के तत्व। नाटक एक प्राचीन विधा है। भारतीय तथा पाश्चात्य परंपरा में नाटक के तत्वों पर विस्तार से चर्चा मिलती है। इस रूप में भारतीय विद्वानों तथा पाश्चात्य विद्वानों की दृष्टि में व्यापक अंतर को अलग अलग कर देखना समीचीन होगा। भारतीय परंपरा के अनुसार नाटक के तत्व। भारतीय नाट्य परंपरा में आचार्य भरतमुनि द्वारा रचित नाट्यशास्त्र नियामक ग्रंथ रहा है। आचार्य ने रूपक या नाटक के चार तत्वों की बात कही है: संवाद, नाट्य, गान तथा रस। धनंजय ने अपने ग्रंथ दशरूपक में वस्तु, नेता व रस को नाट्य तत्व के रूप में स्वीकृति दी है। आगे चलकर अन्य भारतीय विचारकों ने उपरोक्त तत्वों के अतिरिक्त अभिनय, वृत्ति व मंच को भी नाटक के तत्व के रूप में मान्यता दी है। इस रूप में भारतीय परंपरा में नाटक के निम्नलिखित तत्व हैं। वन। वस्तु। वस्तु का आशय कथानक या कथावस्तु से है। यह नाटक का मुख्य तत्व है। नाटक का कथानक तीन प्रकार का हो सकता है: प्रख्यात, उत्पाद्य और मिश्र। प्रख्यात किसी प्राचीन पौराणिक या ऐतिहासिक व्यक्ति से संबंधित वस्तु होता है। उत्पाद्य कवि नाटककार की कल्पना का परिणाम होता है और मिश्र वस्तु वह है जिसमें प्रख्यात और उत्पाद्य का सम्मिश्रण हो। प्रायः संस्कृत नाटकों में प्रख्यात वस्तु का वर्णन मिलता है, वहीं हिंदी नाटकों में मिश्र कथानक का प्रचलन रहा है। कथानक को आधिकारिक, मुख्य तथा प्रासंगिक दो प्रकारों में भी बांटा गया है। आधिकारिक कथानक वह है जिसका संबंध नाटक के मुख्य कार्य या उद्देश्य से जुड़ा होता है, वही पताका व प्रक्रिया के रूप में प्रासंगिक कथानक मुख्य कथानक को गति देने का काम करते हैं। नाटक एक दृश्य काव्य है। इसका आकार उपन्यास की तरह वृहद नहीं हो सकता क्योंकि दर्शकों को बहुत देर तक अच्छे अभिनय के बावजूद बांधे रखना संभव नहीं है। अतः कथानक संक्षिप्त होना चाहिए। अच्छा नाटककार केवल उन्हीं महत्वपूर्ण घटनाओं आदि को वस्तु रूप में ग्रहण करता है जो आवश्यक और मनोरंजक होती हैं। टू। नेता। भारतीय नाट्य चिंतन परंपरा में नेता एक महत्वपूर्ण तत्व है। इसके अनुसार नाटक का नायक तथा उसके सहयोगी चरित्र योजना का विश्लेषण होता है। यहाँ नेता या नायक सभी दृष्टियों से विशिष्ट व उदात्त होता है। उसके कार्य व्यापार की कल्पना उदात्त, उदार दृष्टियों से संबद्ध होती है। नायक या नेता धीर, नम्र, सभी प्रकार से सुंदर, त्यागशील, मधुर भाषी व लोकप्रिय व्यक्ति होना चाहिए।
आचार्यों ने चार प्रकार के नेता माने हैं धीरोदात्त, धीर ललित, धीर प्रशांत तथा धीरोद्धत। इसी तरह नाटक की नायिका रूपवती, गुणवती, शीलवती, मृदुभाषी, सच्चरित्र तथा त्यागवान होती है। भारतीय नाट्यशास्त्र के अनुसार नायक की प्रिया ही नायिका होती है। थ्री। रस भारतीय नाट्य सिद्धांतों के अनुसार रस की सिद्धि ही नाटक का मूल उद्देश्य है। आचार्य भरतमुनि के अनुसार रस के अभाव में नाटक का कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं हो सकता। श्रृंगार, वीर अथवा शांत में से कोई एक रस प्रमुख तथा शेष रसों की व्युत्पत्ति अंगी रस के रूप में होनी चाहिए। रस दृश्य काव्य का महत्वपूर्ण तत्व है। विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। रस वस्तुतः भाव की आनंदात्मक अनुभूति है। इसलिए भारतीय नाट्य प्रायः सुखांत माने गए हैं। रस संस्कारशील व्यक्ति ही ग्रहण कर सकते हैं, अर्थात नाट्य का आनंद संस्कारवान दर्शक ही उठा सकते हैं। फोर। अभिनय नाटक के समस्त कथानक का प्रेक्षागृहों में बने रंगमंच पर अभिनेताओं द्वारा प्रस्तुतिकरण अभिनय कहलाता है। अभिनय मुख्यतः चार प्रकार के बताए गए हैं आंगिक, वाचिक, आहार्य तथा सात्विक कथानक का कुशल अभिनय ही नाट्य रचना की सफलता है। श्रेष्ठ अभिनय कथावस्तु में निहित भाव को दर्शकों तक पहुंचाकर उसे साधारणीकरण करता है और रस दशा की प्राप्ति कराता है। उत्तम अभिनय के अभाव में श्रेष्ठ कथानक भी दर्शकों को साधारणीकृत करने में असफल होता है। पाश्चात्य नाट्य परंपरा के अनुसार नाटक के तत्व हिंदी नाटकों तथा नाट्य आलोचना पर पश्चिमी नाट्य सिद्धांतों का पर्याप्त प्रभाव पड़ा है। पश्चिमी आचार्यों ने नाटक के छह तत्वों को स्वीकार किया है। वन। कथावस्तु कथानक पाश्चात्य विद्वानों ने कथावस्तु को नाटक का प्राण तत्व माना है। कथावस्तु के संदर्भ में उनका मानना है कि यह ऐतिहासिक, पौराणिक, कल्पित, यथार्थ, मिश्रित किसी भी प्रकार की हो सकती है। वर्तमान में ऐतिहासिक, पौराणिक कथा प्रसंगों का प्रतीकात्मक तथा मिथकीय प्रयोग किया जा रहा है। मुख्य वस्तु के साथ साथ गौण कथा प्रसंग नाट्यकला को मनोरंजक बनाने का काम करती है। पाश्चात्य धारणा के अनुसार कथा विकास में संघर्ष तत्व प्रधान होता है तथा अंत प्रायः दुखांत होता है। हिंदी नाटकों में भी अब इस पद्धति का चलन बढ़ा है। टू। चरित्र चित्रण पात्र परिकल्पना पात्र परिकल्पना तथा चारित्रांकन के प्रति पाश्चात्य दृष्टि स्वाभाविक और यथार्थ रही है। यहाँ आदर्शवादिता या उदात्तता का विशेष आग्रह नहीं दिखता। अरस्तु के अनुसार चरित्र चित्रण में नाटककार को चार बातों का ध्यान रखना चाहिए अच्छा व स्वाभाविक चरित्र, औचित्य का ध्यान, जीवन के अनुरूप चरित्र में सुसंगति।
थ्री। संवाद योजना या कथोपकथन नाटक संवादों में लिखा जाता है। कथावस्तु के अनुरूप संवाद योजना नाटक को गति प्रदान करती है। पात्रों के चरित्र चित्रण से लेकर कथा विकास, रोचकता तथा वातावरण सृजन के लिए रोचक, संक्षिप्त और चुटीले संवादों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। संवाद के अभाव में नाटक की कल्पना साकार नहीं हो सकती। संवाद जितने सार्थक, संक्षिप्त, वक्र शक्ति संपन्न होंगे, नाटक उतना ही सफल और उद्देश्यपूर्ण होगा। संवाद की भाषा सहज, सरल और स्वाभाविक होनी चाहिए ताकि वह दर्शकों के लिए सुग्राह्य हो सके। फोर। देशकाल वातावरण नाटक की कथावस्तु में जिस देशकाल का दृश्य उपस्थित होता है उसे साकार करने, मंचित करने के लिए नेपथ्य, वेशभूषा, रंग योजना, भाषा, सांस्कृतिक परिवेश युक्त संकेतक आदि पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए ताकि दृश्य सजीव लगे। पश्चिमी नाट्यविदों ने देशकाल के नियोजन तथा निर्वहन में संकलन त्रय, स्थल, समय और काल की एकता का प्रतिपादन किया है। सफल नाटककार वह है जो दृश्य विधान, मंच व्यवस्था, वेशभूषा एवं अभिनय के द्वारा सजीव वातावरण की सृष्टि कर लेता है। फाइव। भाषा शैली संवाद योजना को महत्वपूर्ण, सरस और प्रभावशाली बनाने के लिए उपयुक्त भाषा शैली का आश्रय लेना आवश्यक है। भाषा की दुरूहता नाटक की सफलता में बाधक तत्व है। नाटक की भाषा सहज, सरल, पात्रानुकूल होनी चाहिए। गंभीर तथा हास्य व्यंग्य प्रधान शैली नाट्य विधा के लिए सर्वथा अनुकूल है। शैली के अलंकरण व लाक्षणिक प्रयोग से नाटक की संप्रेषणीयता और प्रभाव क्षमता में वृद्धि होती है। सिक्स। उद्देश्य पाश्चात्य परंपरा के अनुसार नाटक केवल मनोरंजन मात्र का साधन न होकर जीवन यथार्थ को सामने लाने का भी कार्य व्यापार है। यथार्थ से जूझते हुए अपने समय और अपने समाज की सार्थक प्रस्तुति ही नाटक का मूल उद्देश्य है। उपरोक्त विवेचन के उपरांत कहा जा सकता है कि नाटक एक प्राचीन दृश्य विधा है जिसमें निरंतर परिवर्तन होता रहा है। पाश्चात्य और भारतीय दृष्टिकोण को समन्वित कर हिंदी नाटक ने अपनी जमीन तैयार की है जिसका उद्देश्य महज मनोरंजन न होकर जीवन यथार्थ की सार्थक प्रस्तुति है।